सुन्दर दिखने की कला आप भी जान लो सिर्फ इन घरेलू उपायों का प्रयोग करे और गोरा निखार पाए नमबर एक आलो को नैच्रल स्कीन लाइटनिंग माना जाता है इसलिए आलो के दो तुकडे करे और उनसे चहरे की मालिश करे करीब 15 मिनिट आलो को चहरे पर रगणने के बाल कुछ देर योही रहने दी और फिर ठंडे पानी से धोले रोजाना तब तक ऐसा करे जब तक स्कीन का कलर निखन जाए नमबर दो हल्दी और दूद को मिक्स करे और उस पिष्ट को चहरे पर लगाए कुछ देर योही रहने दी और फिर ठंडे पानी से धोले हर हपते दो या तीन बार ऐसा करे धीरे धीरे चहरे का रंग गोरा हो जाएंगा नमबर तीन मसूर की दाल भी गोरा रंगत पानी के लिए बड़ा ही कारगर उपाए हैं इसके लिए मसूर की दाल ले और उसे पीस कर उसमें थोड़ा शार शहद और दही भी मिला ले अब इसका एक मास्क बना कर चहरे पर अच्छी तरह से लगाए और सुखने दे जब यह हलका हलका सूखने लगी तो धीरे धीरे हाथों से मसाज करे और फिर गुनगोने पानी से धो दे हथे में कम से कम तेन बार यह तरीका अपनाएं फिर देखिए के से चमतकार होता है नमबर च्यार चहरे का रंग निखारने का सबसे आसान तरीका है भाप लेना इसके लिए रोजाना थोड़े देर के लिए भाप ली और फिर सापतोले से हलका हलका चहरे को दबाएं इससे दो फाइदे होंगे एक तो किल मुहासों की परिशानी दूर होंगी और दूसरा फाइदा ये कि चहरे के सारे गंदगी गहराई से साफ हो जाएंगी नंबर पाच निम्बो औ एक निम्बो के जोस को साथ मिला कर चहरे पर लगा ले और फिर सुखने दे इसके बाद गुन्मुने पाने से चहरा धो दे नंबर छी आवला खाने से भी चहरे का रंग साफ होता है इसके लिए आप आवला किसे वे फॉर्म में खा सकते है या तो आवला मुरब्वे के खाने में शामिल करे रोजाना आवला खाने से धीरे धीरे चहरे का रंग साफ होने लगेंगा साथ दूद रंगओड करने के लिए सबसे जादा मददगार है खासकर कच्चा दूद इसके लिए रुग के फाए को कच्छे दूद में भि供ो कर चहरे पढ़ लगाए और हल के हलके हाथ से चेहरे की मालिश करें रोजाना ऐसा करने से कुछ ही दिन में रंग साफ हो जाएंगा नमबर आठ संत्रे और पपिते का गूदा निकाल कर उसे अच्छी तरह से मैश कर चेहरे पर लगाएं रोजाना ऐसे करेंगे तो असुर जरूर दिखेंगा नमबर नौ गोरे और साफ रंग के लिए तरबूज और खीरा भी काफे कारगर है इसके लिए या तो खीरे और तरबूज के तुकडो को काट कर धीरे धीरे चेहरे के मालिश करें या फिर खीरे और तरबूज का जूस निकाल ले और उसमें थोड़ा सा निम्बू मिलाएं औ दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले क्योंकि इसी प्रकार की जानकारी हम आपको इस चैनल पर देते रहेंगे